Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं हेनरी किसिंजर के बारे में। शीत युद्ध के दौरान अमेरिकी विदेश नीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले पूर्व अमेरिकी विदेश मंत्री हेनरी किसिंजर का 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। उन्होंने अमेरिकी राष्ट्रपति निक्सन और फोर्ड के कार्यकाल के दौरान अमेरिका के शीर्ष राजनयिक और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में कार्य किया था। दशकों तक कई पीढ़ियों के नेता किसिंजर से सलाह लेते रहे हैं। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा है कि अमेरिका ने विदेशी मामलों पर सबसे भरोसेमंद और विशिष्ट आवाजों में से एक को खो दिया है। 1923 में जर्मनी में जन्मे किसिंजर के पिता स्कूल अध्यापक थे। हिटलर के अत्याचारों से खुद को बचाने के लिए उनके परिवार ने 1938 में अमेरिका में शरण ली थी। हालांकि उन्होंने अपना मूल बवेरियन लहजा कभी भी नहीं खोया। वह 1943 में अमेरिकी नागरिक बन गए और तीन साल तक अमेरिकी सेना और बाद में काउंटर इंटेलिजेंस कोर में सेवा की। पीएचडी पूरी करने के बाद उन्होंने हार्वर्ड में अंतर्राष्ट्रीय संबंध के शिक्षक के रूप में कार्य किया। अमेरिकी विदेश नीति पर इनका प्रभाव महत्वपूर्ण था। 1969 में तत्कालीन राष्ट्रपति निक्सन ने उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया, जिसका अमेरिकी विदेश नीति पर भारी प्रभाव पड़ा। 1969 से 77 के बीच राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और विदेश मंत्री के रूप में उनके आठ वर्षों के दौरान अमेरिका ने अंततः वियतनाम युद्ध में अपनी भागीदारी समाप्त कर दी, चीन के साथ संबंधों को नया रूप दिया और मध्य पूर्व में 1973 के योम किपुर युद्ध में मिस्र, सीरिया और इजराइल के बीच की दुश्मनी को खत्म किया। यह एक ऐसा प्रयास था जिसने शटल कूटनीति का पूरा विचार तैयार किया। चीन में भी किसिंजर को लोकप्रियता हासिल है। उनकी मौत की खबर जल्द ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीवो पर ट्रेंड करने लगी। चाइना न्यूज के लेख में उन्हें चीनी लोगों का पुराना मित्र कहा गया है। चाइना सेंट्रल टेलीविजन ने उन्हें एक महान राजनयिक और लिविंग फॉसिल कहा है, जिन्होंने अमेरिका चीन संबंधों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हालांकि पिछले कुछ वर्षों में किसिंजर उन लोगों की तीखी आलोचना का भी शिकार रहे हैं जिन्होंने उन पर मानवाधिकारों को लेकर सोवियत संघ के साथ प्रतिद्वंदिता करने और चिली में ऑगस्टो पिनोशे सहित दुनिया भर में दमनकारी शासकों का समर्थन करने का आरोप लगाया था। हालांकि किसिंजर इस आलोचना को खारिज कर रहे थे। इसके अतिरिक्त नोबेल पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। 1973 में उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किसिंजर ने 1977 में सरकारी सेवा छोड़ दी, लेकिन वे सार्वजनिक मामलों में टिप्पणी करते रहे।
जॉन एफ कैनेडी से लेकर मौजूदा जो बाइडन तक सब उनकी सलाह लेते थे। विशेष रूप से किसिंजर एकमात्र अमेरिकी हैं जिन्होंने माओ त्से तुंग से लेकर शी जिनपिंग तक हर चीनी नेता से सीधे तौर पर संपर्क किया है। उन्होंने विभिन्न कंपनियों के बोर्डों में भी काम किया है और विदेश नीति और सुरक्षा मंचों के प्रमुख भी रहे हैं। साथ ही उन्होंने 21 किताबें भी लिखी हैं। 100 वर्ष के होने के बाद भी किसिंजर ने सक्रिय जीवन जारी रखा, जिसमें इस जुलाई में चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग से मिलने के लिए बीजिंग की एक यात्रा भी शामिल थी। चीन और अमेरिका के बीच संबंधों में तनाव के बावजूद किसिंजर का स्वागत भी वहां किया गया। हालांकि किसिंजर हमेशा विवादों में भी रहे। हेनरी किसिंजर कई बार विवादों से भी घिरे रहे। एक और तो उन्हें एक शानदार राजनेता, राजनयिक के तौर पे जाना जाता है, दूसरी ओर उन पर आरोप रहा है कि बांग्लादेश बंटवारे के वक्त उन्होंने बांग्लादेशी लोगों के नरसंहार में पाकिस्तान का साथ दिया था। उनके लिए कहा जाता है कि वे छोटे देशों के नागरिकों का खून बहाकर एक कुशल राजनयिक बने थे। भारत के साथ संबंधों की अगर बात की जाए तो इन्होंने इंदिरा गांधी के लिए अपशब्द भी कहे हैं। 1971 में पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए थे। उसका पूर्वी हिस्सा बांग्लादेश बन गया था। इसमें भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, लेकिन बांग्लादेश की आज़ादी से एक महीने पहले भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी निक्सन और किसिंजर से मिलने पहुंची थी। बैठक के बाद निक्सन और किसिंजर के बीच बातचीत के दौरान दोनों व्यक्तियों ने इंदिरा को अपशब्द कहा था। किसिंजर ने उन पर जंग शुरू करने का आरोप लगाया था। किसिंजर ने भारतीयों को सबसे आक्रामक लोग और चापलूस कहा था। दोनों के बीच का ये संवाद टेप पर रिकॉर्ड हो गया था, जिसे 2020 में सार्वजनिक कर दिया गया था। इस टेप में निक्सन और किसिंजर की भारतीयों के लिए आपत्तिजनक टिप्पणियां दर्ज हैं। चौपन मिनट बयालीस सेकंड के टेप में पचासवें मिनट पर निक्सन कहते हैं कि इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया की सबसे बदसूरत महिलाएं भारतीय महिलाएं हैं। इसके साथ ही आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.